श्री पंचमुखी हनुमान नंदी गौशाला अग्रिया में शुक्रवार को भव्य जल कलश यात्रा के साथ सात दिवसीय गौ भक्ति महोत्सव का आगाज हुआ। प्रातः नौ बजे मंडी महादेव कुमावत मोहल्ला अग्रिया से विशाल जल कलश यात्रा शुरू हुई, जो सवा ग्यारह बजे पंचमुखी हनुमान नंदी गौशाला पहुँची। कलश यात्रा में महिलाएँ सिर पर जल कलश लिए पीले वस्त्र एवं चुनरी पहनकर मंगल गीत गाते हुए चल रही थी। वहीं शोभा यात्रा में घोड़े, ऊँट, गाड़ी, विभिन्न देवी देवताओं की झांकियां, बैंड, डीजे व परंपरागत वाद्य यंत्र भक्ति गीतों की स्वर लहरियाँ बिखेर रहे हैं तथा वाद्य यंत्रों पर भक्त नृत्य करते हुए चल रहे थे। युवा हाथों में केसरिया पताकाएँ लिए गौ माता का जयकारा लगा रहे थे। शोभा यात्रा के कथा स्थल पर पहुँचने पर पंडित पुष्कर पारिक द्वारा विधि विधान पूर्वक एवं मंत्रोच्चार के साथ घट स्थापना करवाई गई। पथमेड़ा से आए पंडित हरीश और पंडित करण द्वारा विधि विधान पूर्वक पूजन कराया गया। इकतीस वर्षीय गौ पर्यावरण चेतना एवं आध्यात्मिक चेतना यात्रा की प्रेरणा एवं संयोजन कथा व्यास संत गोपालानंद सरस्वती गोपाला अध्यक्ष महामंडलेश्वर सीताराम दास संत हरिदास सहित संतों व साध्वियों के सानिध्य में निकाली शोभा यात्रा में सैकड़ों को भक्त महिला उपस्थित थे।